दोस्तों, तो आज हम लोग बात करने वाले हैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय के बारे में जिसकी वजह से बहुत सारे राज्यों और central government के बीच में जंग छिड़ सी गई है। वो है IAS cadre rule changes 2021। तो IAS officers के cadre rule changes और इनफैक्ट जो सेंट्रल deputation rule changes हैं उसको लेके एक जंग सी छिड़ गई है, क्योंकि, अ, central government के जो कार्मिक मंत्रालय है जो कि डीओपीटी आता है उसने कुछ चेंजेस सजेस्ट किए थे जिसको लेके प्रपोजल सारी राज्य सरकारों को भेजा गया था, लेकिन वो deputation और जो cadre rule changes हैं उसको लेके काफ़ी सारे राज्यों ने आपत्ति जताई। तो ऐसा क्या हुआ है जिसकी वजह से राज्यों का जो अधिकार है deputation को लेके या पॉलिसीज़ को लेके जो उनका एक थोड़ी बहुत पावर थी उसको भी अब एक तरीके से आप देखा जाए, अ, ख़त्म किया जा रहा है, या फिर आप कह सकते हैं ओवरराइडिंग पावर जो है central government को इसके अंदर दी जा रही है। तो आइए देखते हैं इसमें ऐसा क्या हुआ है। अ, जैसा कि आप जानते हैं कि किसी भी IAS अधिकारी को अगर सेंट्रल deputation, deputation पे जाना है तो पर्सनल मिनिस्ट्री जो होती है वो डिसाइड करती है कि, अ, एक लिस्ट ऑफ ऑफिसर जो है राज्य सरकारें प्रोवाइड करती हैं जिसके ऊपर वो पर्सनल मिनिस्ट्री जो है appointments committee of the cabinet जो है उसको चूज करती है, या जो भी अथॉरिटी है जहाँ पे deputation होता है तो वो डीओपीटी के द्वारा संचालित किया जाता है। तो पर्सनल मिनिस्ट्री ने अभी क्या किया है, they have decided to amend existing service rule to ensure availability of a sufficient number of IAS officers for central deputation. ऐसा एक ऑफिशियल स्टेटमेंट आया है मंगलवार को, और ऐसा इसलिए किया गया है ताकि जो central government है उनके पास ज़्यादा अधिकार हो, ज़्यादा ग्रेटर से हो, uh, as compare to the state governments, जब भी जॉइंट cadre या स्टेट cadre को चेंज करने की बात हो या सेंट्रल deputation को लेके बात हो। तो as a result of this the number of officers available for central deputation generally अगर आप देखेंगे, ऐसा central government का कहना है कि बहुत ज़्यादा नहीं हो पा रहे हैं क्योंकि राज्य जो हैं वो बहुत कम ऑफिसर्स को एनलिस्ट कर रहे हैं in and the available list जो कि, अ, प्रोवाइड की जाती है central government को, जो अधिकारी ये दिखाना चाहते हैं कि वो deputation के लिए अवेलेबल है। तो इसलिए IAS cadre rules 1954 को चेंज करने की बात की गई है। चार अमेंडमेंट्स प्रपोज किए गए हैं जिनके बारे में हम लोग आज बात करेंगे। तो, अ, ये मुद्दा हाईलाइट क्यों हो रहा है इतना ज़्यादा, क्योंकि Mamata Banerjee as you know काफ़ी वोकल हैं। उन्होंने एक लेटर लिखा है प्रधानमंत्री मोदी को हाईलाइट करते हुए उनके रिजर्वेशंस। सिमिलरली केरला के जो लॉ मिनिस्टर हैं उन्होंने भी इसके ऊपर आपत्ति जताई है कि ये जो है स्टेट्स की फेडरल पावर को वायलेट करता है। तो आइए देखते हैं ऐसे क्या चेंजेस जो हैं वो सजेस्ट किए गए हैं under the IAS officer cadre rules. तो एक्चुअली में जो, जो, जो टोटल नंबर ऑफ या एक्चुअल नंबर ऑफ ऑफिसर्स जो होते हैं जिनको deputation में जाना होता है central government के लिए, वो central government डिसाइड करती है। और जनरली अभी तक क्या होता था, राज्य सरकारों से उनको कंसल्ट किया जाता था। लेकिन जो नया रूल प्रपोज करता है कि ये तो होगा ही, लेकिन अगर कोई तरीके का मतभेद, डिसएग्रीमेंट होता है तो मैटर जो है उसको डिसाइड किया जाएगा by the central government and the state government, या फिर जो राज्य सरकार है वो अपना डिसीजन एक स्पेसिफाइड टाइम लिमिट में central government को बताएगी। जो एग्जिस्टिंग रूल है उसमें ये टाइम लिमिट के बारे में मेंशन नहीं किया गया कि अगर कोई डिसएग्रीमेंट होता है तो उस पर कोई टाइम लिमिट दी जाएगी, लेकिन अब जो नए रूल्स प्रपोज किए जा रहे हैं उसके अंदर एक टाइम लिमिट बना दी गई है। एंड ये जो प्रपोजल था ये जितने भी राज्य हैं उनके मुख्य सचिव जो चीफ सेक्रेटरीज हैं उनको भेजा गया था दिसंबर 20 2021 को, और उनसे 5 जनवरी 2022 तक उनके प्रपोजल मांगे गए थे। अभी इसको एक्सटेंड कर दिया गया है उनके व्यू जानने के लिए 25 जनवरी तक। तो डीओपीटी के जैसा आप जानते हैं cadre कंट्रोलिंग अथॉरिटी है IAS officers की। सिमिलर लेटर्स जो हैं, चाहे वो IPS officers को अगर deputation में जाना हो या इंडियन फॉरेस्ट ऑफिसर सर्विस के जो ऑफिसर्स हैं उन्हें जाना हो, तो वो जो है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स देती है आईपीएस के लिए और एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री देती है आईएफएस ऑफिसर्स के लिए जो कि भारतीय वन सेवा के अधिकारी। अब इसमें आप देखेंगे 9 जून 2021 को the Hindu newspaper ने रिपोर्ट किया था कि जो पर्सनल मिनिस्ट्री, जो डीओपीटी कार्मिक एवं प्रशिक्षण विभाग जो मंत्रालय है पीएमओ के अंदर आता है, उन्होंने लेटर लिखे थे स्टेट्स को, उनको कॉशन करते हुए कि वो इनफ नंबर ऑफ ऑफिसर्स को अवेलेबल नहीं करा रहे हैं रिगार्डिंग दी सेंट्रल deputation, और ये उनके फ्यूचर अपॉइंटमेंट और फ्यूचर deputation को अफेक्ट करेगा। अब जैसे एक डेटा है जिसके हिसाब से डीओपीटी ये बोलता है कि बिहार में लगभग 248 IAS officers की स्ट्रेंथ है, लेकिन सिर्फ 32 जो है 32 ऑफिसर सिर्फ सेंटर में पोस्टेड हैं। Out of 180 officers in Odisha, 25 are posted with central government. Kerala, Tamil Nadu और यूपी की बात करें, number of cadre officers and जो पोस्टेड हैं सेंटर में उसका नंबर है 125 में से 20 केरला में, 322 में से 20 तमिलनाडु में, और 536 one of the largest number of IAS officer UP राज्य से आते हैं, उसमें से सिर्फ 32 अधिकारी IAS officer central government में पोस्टेड हैं deputation. That means most of them जो है वो राज्य सरकारों के साथ काम कर रहे हैं। और ये जो central government है उनके लिए एक बहुत बड़ी कमी है कि उनके यहाँ बहुत ज़्यादा एक गैप है IAS officers का उनके डिपार्टमेंट में काम करने के लिए। तो इसी को लेके डॉक्टर जितेंद्र सिंह जो पीएमओ में हैं, he is the DOPT minister, उन्होंने एक ट्वीट करके इंफॉर्मेशन भी दी थी uh, कि जो सेंटर है वो uh, जो शॉर्टेज है, काफ़ी ज़्यादा शॉर्टेज है IAS officers की सेंटर पे, उसको एड्रेस करने के लिए उन्होंने एक पैनल बनाया है। 24 दिसंबर का ये ट्वीट है जिसके बारे में उनको जानकारी दी, और उसी समय ये जो लेटर है ये इशू किया गया था सारे राज्य सरकार के प्रमुख सचिवों को और जितनी भी गवर्नमेंट्स थी उनसे रिस्पॉन्स मांगा गया था कि उनका विचार क्या है इस बारे में। तो अब जरा हम देख लेते हैं कि जो ये cadre rules हैं इनमें क्या चेंजेस की बात की गई है। इसमें चार मेजर अमेंडमेंट्स हैं जिसको प्रपोज किया गया है। जो मेन अमेंडमेंट है वो है रूल नंबर सिक्स को, जो deputation ऑफ cadre ऑफिसर्स की बात करता है। ये आपका जो 1954 का जो रूल बुक है उसका ये मैंने पेज आपके सामने रखा हुआ है कि इसमें क्या चेंजेस प्रपोज किए गए हैं। पहला चेंज है कि अगर स्टेट गवर्नमेंट डिले करती है posting of a state cadre officer to the centre and does not give effect to the central government's decision. अगर स्पेसिफाइड समय में central government के प्रपोजल का जवाब स्टेट गवर्नमेंट नहीं देगी तो जो ऑफिसर है वो ऑटोमेटिकली रिलीव कर दिया जाएगा स्टेट cadre से और उसको अवेलेबल किया जाएगा फॉर the central government. अभी क्या होता है, जितने भी IAS officer होते हैं उन्हें नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लेना पड़ता है स्टेट गवर्नमेंट से। इसके चलते कई बार जब सेंटर और state government same political party की नहीं होती हैं, उनके बीच में विवाद होता है और कई हद तक आप देखेंगे स्टेट गवर्नमेंट्स जो है IAS officers को रिलीव नहीं करती हैं। ये जनरली वहाँ पे भी देखा गया है जब इंटर cadre मैरिजेस होती हैं, कई बार कुछ राज्य सरकारें उनको अप्रूव नहीं करती, जिसकी वजह से कई बार ये डिले भी होता है। इंटर cadre मैरिजेस जब cadre चेंज कराने होते हैं ऑफिसर्स को तो उसमें भी ये इशू उठता है। दूसरा प्रपोजल जो आया है अमेंड करने के लिए, दूसरा जो चेंज है वो ये है कि the centre will decide the actual number of officers to be deputed to the central government in consultation with the state and the latter shall make available and eligible the names of such officer. कि अब central government बताएगी उन्हें कितने अधिकारी चाहिए और ऐसे अधिकारी को अवेलेबल कराना राज्य सरकारों की जिम्मेदारी होगी। अकॉर्डिंग टू एग्जिस्टिंग नॉर्म्स पहले क्या होता था, स्टेट जो होते थे वो डिप्यूट करते थे कि कौन से ऑफिसर, चाहे वो IAS हो या IPS हो, उनको deputation में भेजा जाएगा और किनको भेजा जाएगा, और ये इंश्योर किया जाता था कि टोटल स्ट्रेंथ में से 40% से ज़्यादा जो है वो deputation पे नहीं जा सकते। तो अगर आपके राज्य में 100 अधिकारी IAS officer पोस्टेड हैं टोटल, तो उसमें से 40 ऑफिसर मैक्सिमम central government में deputation पे जा सकते हैं। तो ये दो चेंजेस हैं। तीसरा चेंज जो प्रपोज किया गया है कि that it says that in case of any disagreement between center and state, जो मैटर है वो central government की फाइनल अथॉरिटी होगी और राज्य सरकार को उसको मानना पड़ेगा with in the specified time. और फोर्थ और फाइनल प्रपोजल है that in specific situation where services of cadre officers are required by the central government in public interest, जनहित में, the state shall have to give effect to its decision within a specified time and the future cadre review proposal. तो बेसिकली ऑल इन ऑल आप देखेंगे कि central government का पाला थोड़ा यहाँ भारी हो गया है नए रूल्स में। उन्होंने बोला है कि वो जो भी बोलेंगे राज्य सरकार को मानना पड़ेगा, क्योंकि हो सकता है ये जो सेंट्रल deputation पे IAS officers को अवेलेबल कराया जाएगा वो पब्लिक इंटरेस्ट के लिए हो सकता है कि पब्लिक इंटरेस्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से वो ज़रूरी हो और ऐसे ऑफिसर्स को उनको रिलीव करना मैंडेटरी होगा। तो काफ़ी मेजर चेंजेस हैं ये चार जो प्रपोज किए हैं भारत सरकार की तरफ से, जो कार्मिक मंत्रालय है डीओपीटी ने जो इशू किया है। अभी इसमें 25 जनवरी तक का समय दिया गया है, देखते हैं बाकी राज्य सरकार भी इसको ऑफ कोर्स अपोज करेंगे, क्योंकि अगर आप देखेंगे 2020 में डीओपीटी ने कुछ रूल चेंजेस किए थे ताकि बहुत, अ, जो ऑफिसर्स जो सेंट्रल deputation पे नहीं आ पा रहे हैं उनके लिए उन्होंने नॉर्म्स चेंज किए थे कि और मैंडेटरी बनाया था कि IAS officer जो 2007 बैच के बाद वाले हैं, ऑनवर्ड्स जो 2007 बैच के हैं, उन्हें पहली 16 साल की जो सर्विस है, फर्स्ट 16 इयर्स ऑफ सर्विस में मैंडेटरीली उन्हें जो है दो साल मिनिमम central government के साथ काम करना पड़ेगा अगर वो चाहते हैं कि फ्यूचर में उन्हें जॉइंट सेक्रेटरी बनना है। ये बहुत बड़ा एक चेंज था जो बहुत सारे ऑफिसर्स को, के ऊपर अप्लाई किया जाता है 2007 ऑनवर्ड्स जो लोग सेलेक्ट हुए हैं कि अगर आपको फ्यूचर में जॉइंट सेक्रेटरी बनना है central government में तो आपको इनिशियल 16 साल की सर्विस में मिनिमम दो साल central government के साथ काम करना ही पड़ेगा। और कोई भी अधिकारी जब भी ऑल इंडिया सर्विस का deputation के लिए सेंटर भेजा जाता है, उसके कंकरेंस, उसके अग्रीमेंट की रिक्वायरमेंट होती है। जो एस्टैब्लिशमेंट ऑफिसर होते हैं डीओपीटी में, वो इनवाइट करते हैं nomination from the state government, and once the nomination is received उनकी एलिजिबिलिटी स्क्रूटनी की जाती है बाय अ पैनल और उसके बाद एक लिस्ट प्रिपेयर की जाती है बाय the state government, उनको ऑन बोर्ड रखा जाता है। तो अब इनको चेंज करा जा रहा है इस तरीके से कि अब central government बताएगी उन्हें कितने अधिकारी चाहिए और स्टेट गवर्नमेंट अपने विचार व्यक्त करेगी, उन्हें बताएगी, अगर उन्हें कोई आपत्ति है तो उसको क्लियर करेंगे, लेकिन अगर central government अड़ जाएगी तो central government का डिसीजन फाइनल होगा और स्टेट्स को उन अधिकारियों को रिलीव करना पड़ेगा। तो ये हैं चार major proposed amendments to the cadre rules and deputation rule. अभी देखेंगे जैसे हिंदू में एक और न्यूज आई थी जिसमें उन्होंने बोला कि डीओपीटी ने राज्य सरकारों को बोला है कि वो इनफ ऑफिसर सेंड नहीं कर रहे हैं टू दी सेंट्रल deputation, जो कि उनके फ्यूचर इंपैनलमेंट को अफेक्ट कर सकता है। तो वेस्ट बंगाल हो, चाहे यूपी हो, चाहे बिहार हो, हर जगह से आप देखेंगे स्टेट गवर्नमेंट में काफ़ी ऑफिसर्स हैं, लेकिन वो central government में इतने ऑफिसर्स को नहीं भेज रहे हैं। क्या कारण है वो वही बेहतर बता सकते हैं। बहुत सारे लोग आजकल टाइम पे अपने cadre वापस आना चाहते हैं काम करने के लिए, लेकिन मेन रीज़न क्या है वो अभी हमें समझना पड़ेगा। तो अब ये इशू इतना बड़ा क्यों हो सकता है फ्यूचर में, क्योंकि India आपको पता है एक संघीय ढांचा को फॉलो करता है, federalism है हमारे यहाँ, भले ही एसिमेट्रिक federalism हो, क्वाजाई फेडरल भी बोलते हैं, क्योंकि हमारा आर्टिकल वन जो है संविधान का वो बोलता है कि India that is Bharat shall be a union of states, but ये वर्ड फेडरेशन कहीं पे भी हमारे संविधान में नहीं लिखा हुआ है। लेकिन जो ऑल इंडिया सर्विसेज हैं वो एक तरीके से federalism के प्रिंसिपल्स को अपहोल्ड करती हैं, क्योंकि भले ही सिलेक्शन central government की तरफ से होता हो, लेकिन आप काम करते हो एक स्टेट गवर्नमेंट के cadre में और स्टेट गवर्नमेंट के साथ मिलके central government इनको चलाती है। कई बार सेंटर को इंटरफेयर भी करना पड़ता है और ये यूनिफॉर्मिटी इन एडमिनिस्ट्रेशन के लिए भी ज़रूरी है थ्रू आउट द नेशन. तो ये एक बहुत बड़ा इशू बन सकता है। आपको याद होगा अल्पन बंदोपाध्याय हैं, चीफ सेक्रेटरी रह चुके हैं वेस्ट बंगाल के, इनका जो है अभी करंटली केस फाइल कर रहे हैं, जो के, केस फाइल किया हुआ है और फाइट कर रहे हैं अभी central government के साथ। साइक्लोन यास की मीटिंग बुलाई थी प्राइम मिनिस्टर मोदी ने, लेकिन इन्होंने अटेंड नहीं करी। 1987 बैच के IAS officer हैं, कभी भी सेंट्रल deputation नहीं रहे हैं और 31 मई को रिटायर होने वाले थे, लेकिन now he is fighting a case against the centre. और सिमिलरली केरला के जो लॉ मिनिस्टर हैं पी राजीव जी, उन्होंने भी बोला है कि वो अपोज करेंगे जो प्रपोज्ड cadre और deputation रूल में चेंजेस किए गए हैं, because ये federalism जो संघीय ढांचा का प्रिंसिपल है हमें हमारे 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 संविधान का, उसको ये कहीं ना कहीं अफेक्ट करता है।
तो ऐसे ही और इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, मेरे कोर्सेज को फॉलो कर सकते हैं अनअकैडमी पे। इंडियन पॉलिटी का एक कोर्स चालू होने वाला है बहुत ही जल्द 27 जनवरी को, तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। और संडे को मेगा कॉम्बैट में आप सब जीत सकते हैं एप्पल मैकबुक और iPhone XR and iPad mini. Use करिए कोड डीपीएस लाइव और फटाफट दीजिए अनअकैडमी कॉम्बैट इस संडे को। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। और साथ ही साथ अगर आपको मेरे कोर्सेज ज्वाइन करने हैं, ऑप्शनल इंक्लूडिंग टेस्ट सीरीज मिल रही है ज़बरदस्त डिस्काउंट पे, कोड यूज़ करिए डीपीएस लाइव। मैं आपके लिए लेके आता रहूंगा ऐसे बड़े ही इंटरेस्टिंग फ्री वीडियोस। तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you so much, have a good day, जय हिंद।